आज मैं बनाने वाली हूँ Arbi ke Patte ke Pakode। बिना उबले हुए पत्ते से पकौड़ी बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप इसे ज़रूर बनाइएगा एक बार। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। मैं दो कप बेसन ले रही हूँ और इसमें डालेंगे खड़ा जीरा आधा चम्मच, छोटे चम्मच से आधा चम्मच हल्दी डालेंगे इसमें, आधा चम्मच लाल मिर्चा पाउडर डालेंगे कलर के लिए, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे इसमें छोटे चम्मच से, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे इसमें, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे इसमें, आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे इसमें, बहुत अच्छा लगता है खाने में, तो आमचूर पाउडर ज़रूर डालें आप इसमें। तीखी वाली लाल मिर्चा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच छोटे चम्मच से। लहसुन और हरा मिर्च को मैंने इस तरह से कूट लिया है, इसे भी हम डाल देंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे थोड़ा सा और बेसन को इस तरीके से फेंटते जाएंगे। फिर लगेगा पानी इसमें कम है तो फिर हम थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से फेंटेंगे बेसन को। हम एक बार पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो गीला हो जाएगा बेसन, तो पकौड़े बन नहीं पाएगा। तो हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे इसमें। बिल्कुल अच्छे तरह से बेसन को फेंटना है। आठ से दस मिनट के लिए हम बेसन को अच्छे तरह से फेंट लेंगे इस तरीके से। तो हमने यहाँ बेसन को बिल्कुल अच्छे तरह से फेंट लिया है, आप देख भी सकते हैं। अब इसे हम साइड में कर देंगे। अब हम दूसरा बेसन का घोल तैयार करेंगे। फिर एक छोटा सा बॉल लेंगे, इसमें एक कप बेसन डालेंगे और इसमें हल्दी डालेंगे आधा चम्मच, हल्का सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि इसके पहले भी जो बेसन बनाई थी मैं उसमें भी नमक है, तो इसमें हम बहुत हल्का सा नमक डालेंगे। अब इसमें पानी डाल के थोड़ा सा हम अच्छे से हम घोल बना लेंगे बेसन को। पाँच से सात मिनट के लिए बेसन को अच्छे से फेंट लेंगे। इसी तरीके से बेसन को फेंट के पहले हम तैयार कर लेंगे। तो पकौड़े बनाने के लिए दो घोल हम तैयार करेंगे, एक मसाले वाले, एक बिना मसाले वाले बेसन तैयार करेंगे। तो इसी तरह से बेसन पहले तैयार कर लेंगे। अब इसको हम साइड में कर देंगे। और पकौड़े बनाने के लिए हमने यहाँ पत्ते लिया है, पत्ते को काट के डंठल निकाल दिया है, अच्छे से धुल लिया है। धुलने के बाद पानी सुखा लिया मैंने। अब हम एक पत्ता लेंगे, सबसे नीचे सबसे बड़ा पत्ता लेंगे हम। पत्ते को इस तरह से हम बिछा देंगे। ये अब हम लेंगे पत्ते पे लगाने के लिए मसाले वाले बेसन। तो ये मसाले वाले बेसन है जो मैं तैयार की थी मसाले डाल के, वही बेसन है। तो हम हाथ में थोड़ा सा बेसन लेंगे, इस तरह से चारों तरफ हम अच्छे से पोत लेंगे पत्ते पे।
लगाने के बाद फिर एक पत्ता लेंगे हम, उस पर भी हम अच्छे से बेसन लगा देंगे। ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है, बस दो से तीन पत्ते से ज़्यादा नहीं पकौड़े को बनाना है, नहीं तो मोटा हो जाएगा तो अंदर से कच्चा रह जाएगा पकौड़े। तो अगर ज़्यादा छोटा पत्ता है तो तीन दो आप लगा सकते हैं, चार लगा सकते हैं, लेकिन चार से तीन से ज़्यादा नहीं लगाना है पत्ते को, नहीं तो ज़्यादा मोटा हो जाएगा। मैं तीन से चार पत्ते से बना रही हूँ। अब दोनों साइड से हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, अच्छे से दबा देंगे हाथ से ताकि अच्छे से बैठ जाए। और इस तरीके से दोनों तरफ से हम फोल्ड कर देंगे, अच्छे से हम दबा देंगे। इस तरीके से आप देख भी सकते हैं कितना आसान है बनाना पकौड़े। तो इसी तरह से बना के पहले तैयार कर लेंगे, उसके बाद से पकौड़े तलेंगे। जो नमक, हल्दी और बेसन से घोल मैं तैयार की थी वही बेसन है। तो इसमें हम एक पकौड़े डुबाएंगे इस तरीके से, पहले लपेट लेंगे बेसन, उसके बाद से हम तेल में डालेंगे।
तेल मैंने बिल्कुल अच्छे तरह से गर्म कर लिया है। गरम बिल्कुल अच्छे तरह से हो जाए तब गैस को हम मीडियम कर देंगे और बेसन में एक एक पकौड़े को डुबाएंगे और तेल में डालते जाएंगे। एक मिनट के लिए छोड़ देंगे इसको, जैसे हल्का सा नीचे से सिक जाए तो इसे हम पलट लेंगे और बीच-बीच में इसको हम चलाते रहेंगे ताकि पकौड़े अच्छे से चारों तरफ से सिक जाएं। ये पकौड़े बिल्कुल अच्छे तरह से सिक गया है। अब इसे हम छान लेते हैं, एक प्लेट में निकाल लेते हैं। बाकी पकौड़े को भी इसी तरह से तल लेंगे। ये गरम-गरम पकौड़े बनके तैयार है, बहुत टेस्टी बना है। आप इसे ज़रूर बनाइए एक बार।